हेलो एबरिबन वेल्कम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सभी आसा करती हूँ आप सभी स्वास्थ होंगे मस्थ होंगे और जो मस्थ नहीं है वो ये रेजिपी ट्राइ करके आलवेज मस्थ रह सकते हैं तो आज मैं बनाने वाली हुए कैसा जूस जिससे हमारा हीमोग्लोब मarrar के दाने और एक बॉल लिया हमने चुकंदर ये दोनों ही बहुती फाइदे मद मुझे नहीं लगता कि इसके फायदे मुझे बताने होंगे क्योंकि ये सब भी को पता है कि अनार और कि बोडी के लिए बहुती फाइदे मंद है तो इसे डाल दिया हमने मिक्सी किजार मे इसे धोकर हमने अच्छे से छोटे छोटे टुकडों में कार दिया चुकंदर को और अनार को छील लिया था उसका दाना निकाल लिया था उसको डालेंगे और इसके साथ डालेंगे दो इंच अदरग का टुकरा आधा छोटा चमच डालेंगे काला नमक और इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चमच नीम्बू का रस यानि आधे नीम्बू का रस इसके अंदर डालेंगे उसका बीज हमें निकाल लेना है उसके बार डालना है और एक बड़ा चमच हम डालेंगे सहद सहत कीज़गा पर आप एक छोटा टुकरा गुर का भी इस्तमल कर सकते हैं और इसमें डालेंगे हम हाफ लिटर पानी और इसे अच्छे से पीस लेंगे ये बहुत ही healthy drink बन कर तयार होगा इस तरीके से इस drink की recipe को आप जरूर dry कीजेगा तो मैं इसे पीस लेती हूँ इसे हमने पीस लिया है आप चाहे तो इसे as a tea ऐसे भी serve कर सकते हैं मैं इसे चान लूँगी उसके बाद मैं आपको इसे serve करके दिखाती हूँ ये बहुत healthy drink बन कर तयार है recipe थोड़ी सी भी अच्छे लगी हो तो recipe को एक like कर दे अपने friends और family के साथ जरूर share करें ताकि वो भी अपना hemoglobin बढ़ा सके चैनल पर अगर आपने पहली वार विजिट किया है तो चैनल को subscribe कर ले और bell icon को याद से press कर ले ताकि new videos की notification सबसे पहले पहुचे आप तक तो यह देखिए इसे हम strainer में इस तरीके से चान लेंगे आप चाहे तो सूती कप्रे में या मलमल के कप्रे से भी इसको बहुत यासानी से चान सकते हैं लेगिन strainer तो सभी घरों में मौझूद होता है तो strainer से यह काम मिंटों में हो जाएगा तो इस तरीके से इसे हम चान लेंगे यह बहुत ही healthy drink बन कर तयार हुआ है इस तरीके से इस drink की recipe को जरूर ट्राइ कीजिएगा घर में बच्चे हैं बुढ़े हैं और जो young है उनके लिए भी यह बहुत ही फायदे मन्द है जो young है उनके लिए भी यह बहुत ही फायदे मन्द ड्रिंक है तो यह देखिए हमने इसे चान लिया है और सबसे बड़ी बात मैं बता दूँ इस तरीके से इस drink को बना कर आप वन वीक तक फिरिज में store कर सकते हैं जब भी आपका drink पीने का मन करें आप फिरिज से इसे थोड़ी दिर पहले निकाल दे और उसके बाद पी ले तो यह हमने serve कर दिया है इस तरीके से इस juice की recipe को try करें enjoy करें मिलती हूं new video में एक बहुत ही अच्छी सी recipe के साथ तब तक channel पर बने रहे और आप किस city से मेरी वीडियो देख रहे हैं हमें comment में जरूर बताएं चानल पर न्यू विजिट किया है तो